Hello everyone, welcome back again to my YouTube tutorial. तो आज के इस ट्यूटोरियल में हम टाइप ऑफ trojans के बारे में पढ़ेंगे। तो पहले वाले लेक्चर में हमने देखा था कि Trojan हॉर्सेस क्या-क्या होते हैं और उसके इंडिकेटर्स क्या है, है ना। कैसे हम पता करेंगे कि ट्रोजन आपके कंप्यूटर या लैपटॉप में इंस्टॉल है। आज हम देखेंगे types of ट्रोजन। तो अगर आपने इसका पहले वाला लेक्चर नहीं देखा है तो एक बार जाके ज़रूर देख लें। और आ, हमने देखा था trojans को समराइज़ करने के लिए हमने देखा था ट्रोजन क्या होते हैं, ये एक ऐसे मेलिशियस प्रोग्राम होते हैं जो दूसरे malicious programs for example virus, worms, इन सबको, इन सब के लिए एज अ चैनल वर्क करते हैं। जैसे कि अगर मान लो आपके कंप्यूटर में ट्रोजन इंस्टॉल है, ठीक है, कैसे तैसे करके ट्रोजन आ गया, तो आपके कंप्यूटर में बहुत इजीली दूसरे मेलिशियस प्रोग्राम्स जैसे वायरस, वॉर्म्स, ये दूसरे दूसरे जो आ, मतलब वायरसेस हैं वो आपके कंप्यूटर में इजीली आ जाएंगे, ठीक है। तो ये एज अ चैनल बिहेव करेगा। इसके अलावा भी ये Trojan हॉर्सेस के बहुत सारे काम होते हैं, ठीक है। और on the basis of how Trojan function, Trojan को हम पांच टाइप में डिवाइड करते हैं, ठीक है। तो based on the manner in which Trojan function, कि ट्रोजन क्या काम कर रहा है, ट्रोजन कैसे काम कर रहा है, इनको हम पांच कैटेगरी में डिफाइन करेंगे। सबसे पहले तो रिमोट एक्सेस टोकन। हर ट्रो-, ट्रोजन के नाम पे ही उसका काम छुपा हुआ है, ठीक है। अब रिमोट एक्सेस मतलब क्या होता है? रिमोट एक्सेस बेसिकली मतलब होता है, मान लो कि एक यहाँ पे कंप्यूटर है, ठीक है, कंप्यूटर ए, ये मान लो कि दिल्ली में अलोकेटेड है, ठीक है। यहाँ पे मान लो एक अटैकर है, ये बहुत बुरा आदमी है, ये आपके कंप्यूटर को अटैक करना चाहता है, ये अटैकर है। अब इस अटैकर, ये जो मान लो कि भोपाल में है, तो ये अगर इंटरनेट के थ्रू आपके कंप्यूटर को एक्सेस करेगा तो ये आपके कंप्यूटर को we can call remotely access कर रहा है, ठीक है। तो remote access access token provide full control over victim computer. तो रिमोट एक्सेस टोकन ट्रोजन अगर आपके कंप्यूटर में इंस्टॉल हो गया तो आपके कंप्यूटर का फुल एक्सेस वो किसको दे देगा, अटैकर को दे देगा। उसके बाद डेटा सेंडिंग ट्रोजन। अब बेसिकली ये ट्रोजन क्या करते हैं, आपके कंप्यूटर में की लॉगर जैसे प्रोग्राम इंस्टॉल कर देते हैं, जिसकी वजह से आपके कंप्यूटर में जो भी कॉन्फिडेंशियल डेटा है, फॉर एग्जांपल अगर आपने आपके कंप्यूटर में यूज़र आईडी पासवर्ड स्टोर करा है तो ये सारे trojans इसको स्टील कर लेंगे और ये अपने सर्वर पे भेज देंगे। की लॉगर में हमने ये डिटेल में पढ़ा था, ठीक है। तो ये data sending to Trojan will install key logger to your computer and can provide access to confidential data. अगर की लॉगर के बारे में और डिटेल में जानना चाहते हैं तो आप मेरे लेक्चर को ज़रूर देखें।
उसके बाद डिस्ट्रक्टिव ट्रोजन। डिस्ट्रक्टिव ट्रोजन क्या है? डिस्ट्रक्शन करने के लिए, सब कुछ ख़त्म करने के लिए, तोड़ फोड़ करने के लिए बने हुए हैं, ठीक है। सबसे पहले तो ये क्या करेंगे, आपके कंप्यूटर के इंपॉर्टेंट नॉन इंपॉर्टेंट सारी फाइल्स को डिलीट कर सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले तो ये will delete the files on the target system. उसके बाद ये ट्रोजन डीओएस अटैक भी कर सकते हैं। अभी डीओएस अटैक क्या होता है, फॉर, फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे एक सर्वर है, ठीक है, यहाँ पे एक वेबसाइट, एक सर्वर है, ये गूगल का सर्वर है, यहाँ पे एक वेबसाइट अमेज़ॉन की वेबसाइट है, ठीक है। अब डीओएस अटैक में क्या होता है कि अटैकर अपने कंप्यूटर से क्या करता है, रिपीटेडली फॉल्स फॉल्स रिक्वेस्ट अमेज़ॉन के सर्वर, अमेज़ॉन की वेबसाइट पे हिट करता जाता है, जिसके कारण क्या होता है कि दूसरे जो एक्चुअल यूज़र्स रहते हैं आपके और हमारे जैसे, जिसको अमेज़ॉन की वेबसाइट का यूज़ करके शॉपिंग करनी है, वो इस अमेज़ॉन की वेबसाइट को एक्सेस ही नहीं कर पाते हैं, क्योंकि आ, वो बोलता है कि सर्विस अनअवेलेबल, क्योंकि अमेज़ॉन तो क्या करता है कि आ, ये अटैकर की रिक्वेस्ट को ही फुलफ़िल करता रह जाता है, ठीक है, और सारी real real user real request रहती है वो अमेज़ॉन तक पहुंच ही नहीं पाती है, तो उसको हम बोलते हैं डिनायल ऑफ सर्विस अटैक। तो a DOS attack Trojan allows attacker to start distributed denial of service attack. अब distributed denial of service attack में क्या होता है कि मान लो ये अमेज़ॉन की वेबसाइट है, तो अटैकर अपना खुद का कंप्यूटर नहीं यूज़ करेगा। मान लो आपका, मेरा, ऐसे हज़ारों कंप्यूटर इंटरनेट में अवेलेबल है, वो सारे आ, सारे कंप्यूटर में अटैकर क्या करेगा, डीओएस ट्रोजन को इंस्टॉल कर लेगा, है ना, इसमें भी, इसमें भी, इसमें भी। जैसे ही ये डीओएस ट्रोजन इसमें इंस्टॉल हो गए तो ये क्या करेंगे, अमेज़ॉन या टारगेटेड साइट पे डिनायल ऑफ सर्विस अटैक करेंगे, ठीक है। तो इसको बोलते हैं distributed denial of attack, denial of service attack करवाना दूसरों के कंप्यूटर के थ्रू, ठीक है। तो ये डिस्ट्रक्टिव ट्रोजन डीओएस अटैक करवा सकते हैं। उसके बाद प्रॉक्सी टोकन, प्रॉक्सी टोकन क्या, ट्रोजन क्या करेंगे, आपके कंप्यूटर में जैसे ही वो इंस्टॉल हुए वो आपके कंप्यूटर को एक प्रॉक्सी सर्वर जैसा बना देंगे। अब आपका कंप्यूटर तो एक नॉर्मल कंप्यूटर है, उसके पास प्रॉक्सी सर्वर जैसे सिक्योरिटी तो है नहीं, पर प्रॉक्सी सर्वर जनरली क्या करता है, खुद ही सिक्योरिटी पर्पस के लिए होता है, ठीक है। वो रिक्वेस्ट एक्सेप्ट करता है और जो गलत गलत अटैकर के थ्रू रिक्वेस्ट आती है वो उसको डिस्कार्ड कर देता है, ठीक है। अब आपके कंप्यूटर को उन्हें प्रॉक्सी में बदल दिया तो आपका कंप्यूटर तो सारी अलती धलती रिक्वेस्ट सब एक्सेप्ट करने लग जाएगा, और वो प्रॉक्सी तो है नहीं एक्चुअली, तो वो अननेसेसरी आपके कंप्यूटर पे खुद पे ही अटैक हो गया है ना। तो आपके कंप्यूटर को प्रॉक्सी बनाने के बाद आपके कंप्यूटर पे अटैक करना कितना आसान है। तो proxy trojan turns a computer into proxy server making the computer accessible to attacker. एक बार आपका कंप्यूटर प्रॉक्सी सर्वर बन गया तो आपके अटैकर जो है वो आपके कंप्यूटर को ईजिली एक्सेस कर पाएगा। उसके बाद F T P trojan, F T P trojan क्या करता है, ये पोर्ट नंबर 21 ओपन कर देता है, ठीक है। अभी आपके कंप्यूटर में क्या है, F T P file transfer protocol के लिए पोर्ट नंबर 21 यूज़ होता है, तो ये इस पोर्ट नंबर 21 को ओपन कर देगा, जिससे आपके पोर्ट नंबर 21 से अटैकर जो है वो रिक्वेस्ट सेंड करेगा आपके कंप्यूटर में, मेलिशियस रिक्वेस्ट सेंड कर पाएगा, ठीक है। पोर्ट के बारे में तो आप लोग जानते ही होंगे कि कोई भी वेबसाइट चलती है या कुछ भी कम्युनिकेशन होता है तो वो पोर्ट पे होता है। जब तक कोई पोर्ट ओपन ना हो तो कम्युनिकेशन पॉसिबल नहीं होता है। और एफ टी पी प्रोटोकॉल का पोर्ट क्या होता है, पोर्ट नंबर 21। उसके बाद दूसरे ट्रोजन इतने हार्मफुल होते हैं कि वो आपके कंप्यूटर में एंटीवायरस को भी डिसेबल कर सकते हैं। Other trojan can also disable antivirus software. अब उसके बाद countermeasures, आपको क्या क्या बात की सावधानी रखना चाहिए, ठीक है। सबसे पहले तो do not download files from unknown sites. Unknown site से फाइल बिल्कुल मत डाउनलोड करो, आपको पता भी नहीं लगेगा कि ट्रोजन साथ में इंस्टॉल हो गया, ठीक है। उसके बाद आपका एंटीवायरस हमेशा रन करते रहो, फायरवॉल सेटअप करके रखो और इंट्रूजन डिटेक्शन सिस्टम भी सेटअप करके रखो, ठीक है। उसके बाद ट्रोजन स्कैनर, ये ट्रोजन स्कैनर बेसिकली वो स्कैनर्स होते हैं जो trojans को ही ढूंढ ढूंढ के निकालते हैं आपके कंप्यूटर से, तो उनको रन करो। Antivirus is not at all sufficient. उसके बाद अगर आपको यूजफुल फाइल डाउनलोड करे और आपको पॉपअप आ रहा है कि ये फाइल भी डाउनलोड कर लो, ये फाइल भी डाउनलोड करो, तो अंधो जैसे उस पर आप यस क्लिक मत करो। तो while downloading useful file do not download other program, जो यूजफुल फाइल है जिस पे ट्रस्ट है वो ही डाउनलोड करो। उसके बाद run for scan for suspicious port running processes, सस्पी जैसे कि मैंने आपको बताया एफ टी पी ट्रोजन क्या करेगा, आपका F T P twenty one port open कर देगा। तो जो पोर्ट आपने ओपन नहीं करे हैं आपके कंप्यूटर में, उ-, उसको, अ, उसको स्कैन करो, ठीक है, उस पर ध्यान दो। Port scan for suspicious ports running processes. उसके पास कुछ एंटी ट्रोजन सॉफ्टवेयर्स अवेलेबल है, ठीक है, वो हमें उनको एंटीवायरस सॉफ्टवेयर्स के साथ यूज़ करने चाहिए। For example Trojan Hunter, Combo Boclean, spyware doctor और स्पाईवेयर फाइटर। तो आज के वीडियो के लिए इतना ही। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब और मेरी वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट ट्यूटोरियल में। Thank you.